बहुत से कपल्स जो pregnancy प्लान कर रहे हैं, उन्हें डाउट होता है कि वो कितनी बार ट्राई करें एक दिन में ताकि जल्दी से जल्दी pregnancy हासिल हो जाए, pregnancy ठहर जाए। एक बीच का टाइम होता है आपकी पूरे महीने का, जिसे fertile window कहते हैं। आप आई बटन में देख सकते हैं, हमने इस पे ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कि fertile window क्या होता है, ovulation डे कैलकुलेट कैसे करते हैं, ताकि आपको वो करीब चार पाँच दिन का टाइम पता चल जाए जिसमें ट्राई करने से pregnancy आने की संभावना सबसे ज्यादा है। पर आखिर उस चार पांच दिन में ट्राई कितनी बार करना है उस बारे में आज हम बात करेंगे। तो ट्राई करना है आपको fertile window में, पर fertile window शुरू हो जाती है शरीर में जिस दिन अंडादानी से अंडा निकलता है उससे चार दिन पहले से लेके करीब एक दिन बाद तक। ये विंडो क्यों डिफाइन की गई है? ये इसलिए डिफाइन की गई है कि हमें पता है अपने साइंटिफिक ज्ञान से कि एक शुक्राणु एक फीमेल की बॉडी में कितने टाइम तक सरवाइव कर सकता है। अगर एक सीमन सैंपल का शुक्राणु वजाइना में डिपॉजिट हुआ है तो वो इस बच्चादानी के अंदर ट्रैवल करने के बाद अंडे से मिलता है करीब 20 मिनट में। पर ऐसा नहीं है कि सीमन सैंपल के सारे स्पर्म उसी टाइम पे जाके बच्चादानी से ट्यूब में चले जाते हैं। सीमन सैंपल करीब होता है दो तीन एम एल का और इसमें आमतौर पे 20 मिलियन 30 मिलियन के करीब स्पर्म रहते हैं। ये सारे जो स्पर्म्स हैं ये वजाइना में डिपॉजिट हो जाते हैं। कुछ तो लीक हो, हो ही जाता है सीमन का वॉल्यूम, पर काफी सारे यहाँ पे जो सर्विक्स की सिक्रीशंस होती हैं उसमें ट्रैप रहते हैं और शरीर में 48 से 72 घंटे तक ठीक रह सकते हैं और स्पॉट्स में, शावर्स में ये रिलीज होते हैं आफ्टर डेपोजिशन। तो इसका मतलब उसकी फर्टिलाइजेशन पोटेंशियल यानी अंडे से मिलने की जो क्षमता है वो दो से तीन दिन तक हो सकती है। इनफैक्ट ऐसा देखा गया है कि पांच दिन पहले अगर इंटरकोर्स किया गया ovulation से तो भी कभी-कभार pregnancy आई हुई है। 48 घंटे की अगर बात करते हैं तो इस हिसाब से ऑल्टरनेट डे इंटरकोर्स अप्रोप्रिएट होता है fertile window में। पर अगर हम ovulation डे को अच्छे से मालूम कर पाए कैलकुलेटर से, ऐप से, ovulation किट से, अल्ट्रासाउंड से, तो हमें इंटरकोर्स की फ्रीक्वेंसी बढ़ा देनी चाहिए। बढ़ाने का मतलब है कि वो डेली हो सकती है। और डेली क्यों होती है? क्योंकि जिस तरह स्पर्म तो बॉडी में रहता है 48 से बहत्तर घंटे के लिए, जो एग है वो 12 से 24 घंटे तक ही फर्टिलाइजेबल स्टेट में रहता है।
तो ovulation का डे इसीलिए कैलकुलेट करना बहुत ज़रूरी है ताकि आप इंटरकोर्स उन दो दिन में, जिस दिन आपकी किट पॉजिटिव दिखाती है, उसका मतलब होता है ovulation अगले 24 घंटे में होने वाला है, तो उस दिन और उसके अगले दिन लगातार ट्राई करें। अगर हम एग्जाम्पल से समझना चाहें तो fertile window के पहले दिन यदि आपने इंटरकोर्स किया है, ठीक है, और उसके बाद दूसरे दिन आपने किट टेस्ट किया, दोनों दिन नेगेटिव आ रहा है, अभी ovulation किट जो है हमारा वो नेगेटिव है, आपने ट्राई भी नहीं किया। तीसरे दिन क्योंकि alternate day intercourse pattern follow कर रहे हैं, आपने फिर से ट्राई किया, पर आपका जो किट है वो अभी भी सिंगल लाइन शो कर रहा है, जो ovulation किट है। पर चौथे दिन जब आपने टेस्ट किया तो किट में दो लाइन दिखाई दी, यानी अंडा अब अगले 24 घंटे में रिलीज होने वाला है। So irrespective of the fact कि आपने पिछले दिन ट्राई किया या नहीं किया, जिस दिन दो लाइन आती है उस दिन जरूर ट्राई करें और उसके अगले दिन भी ट्राई करें। तो चाहे जब अंडा रिलीज होने वाला है उन दिनों में लगातार ट्राई करना हो तो वो pregnancy के चांसेस को मैक्सिमाइज कर पाता है। पर ये सोचना कि एक दिन में दो बार ट्राई करना, सुबह शाम ट्राई करना, इससे कोई एडेड एडवांटेज है pregnancy के चांसेस में, तो ये गलत रहेगा। एडिक्वेट फ्रीक्वेंसी fertile window में ऑल्टरनेट डे हो सकती है और अगर आप ovulation डे कैलकुलेट कर पाए हैं तो दो दिन लगातार, इतना ही ट्राई करने में pregnancy के चांसेस होते हैं। ये fertile window जब शुरू होता है, पीरियड खत्म होने से इस दिन की शुरुआत के बीच में pregnancy के चांसेस बहुत कम होते हैं। और जब fertile window खत्म हो जाता है, यानी अंडा शरीर में रिलीज हो गया और उसकी फर्टिलाइजेशन पोटेंशियल के यानी स्पर्म से मिलने के चांसेस जो 24 घंटे के थे वो भी खत्म हो गए, उसके बाद ट्राई करने में pregnancy में कुछ एडेड एडवांटेज नहीं है। बहुत सारे लोग हमें कमेंट सेक्शन में अपनी डेट्स बताते हैं, हमने कब ट्राई किया, तो बहुत बार हमने देखा है उनकी जो ट्रायल डेट्स होती है वो या तो ovulation डे के बाद हो रही होती है या fertile window खुलने से पहले ही हो जाती है। तो ऐसे में मानिए pregnancy के लिए अगर आप ट्राई करते रहेंगे तो आपको pregnancy नहीं आ सकती है। आपको अपना सही डे कैलकुलेट करके सही फ्रीक्वेंसी पे ट्राई करना चाहिए। और यदि आप ये सब कर रहे हैं, आपको ऐसा करते हुए तीन से छह महीने हो चुके हैं, तो प्लीज एक्सपर्ट ओपिनियन लीजिए, अपने टेस्ट कराइए, क्योंकि हो सकता है प्रॉब्लम फीमेल या मेल में कहीं किसी लेवल पे हो जिसको अगर हम जांच लें और उसका तुरंत इलाज कर लें तो pregnancy जल्दी से आ जाए। अगर आपके और कोई भी doubts हैं इससे रिलेटेड तो हमें ज़रूर मैसेज करें, we would be happy to help you.